अगर आपके लिए परफॉर्मेंस फ़र्स्ट प्रायोरिटी पे है तो आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। तो अब तक बात की इस लैपटॉप की परफॉर्मेंस के बारे में और अब टेस्ट कर लेते हैं इसकी ग्राफिकल परफॉर्मेंस। तो सबसे पहले सबका प्यारा G T A five GPU temperature 50 degree. Hello friends, स्वागत है आपका Shiv Tech Smart में। आज पहली बार आप लोगों के लिए लेके आया हूं HP Pavilion सीरीज में Ryzen 7 प्रोसेसर के साथ लैपटॉप है, जो है HP Pavilion 15 ES3101AU। और फ्रेंड्स सबसे इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बता दूं, ये लैपटॉप 60,000 के बजट में आ रहा है। क्या इस बजट में ये लैपटॉप वैल्यू फॉर मनी है या कुछ कॉन्स देखने को मिलेंगे? तो बने रहिए वीडियो में, काफी इंटरेस्टिंग वीडियो रहने वाला है। बॉक्स कंटेंट में एक यूजर मैनुअल और वही प्रीमियम क्वालिटी की पावर कॉर्ड और 65 वोल्ट का पावर एडेप्टर है। कंपनी को इंप्रूव करना चाहिए, टाइप सी एडेप्टर देना चाहिए। फ्रेंड्स Ryzen 7 के साथ ये लैपटॉप आ रहा है और pavilion सीरीज का है, लेकिन वही है, क्या कर सकते हैं। और फाइनली ये है लैपटॉप का फर्स्ट इंप्रेशन है। जैसा कि देख सकते हो हर बार की तरह ही यहाँ सेंटर में आपको HP का लोगो दिया हुआ है। ओवरऑल इस लैपटॉप की अगर मैं बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी मिल जाती है। वैसे मैं आपको हर वीडियो में बोलता रहता हूं कि pavilion सीरीज के लैपटॉप की बिल्ड क्वालिटी नॉर्मल लैपटॉप के कंपैरिजन में काफी अच्छी देखने को मिलती है। और जैसे ही मैं टॉप पे प्रेस कर रहा हूं तो मेरे को फ्लैक्स कम ही देखने को मिल रहा है। टॉप कवर और पाम रेस्ट पे एल्यूमिनियम की फिनिशिंग देखने को मिल जाती है। अब pavilion सीरीज का है तो वही टू रबर ग्रिप दी हुई है, जब भी टॉप लिड को आप ओपन करोगे तो स्क्रैच नहीं होंगे। और यहाँ pavilion की ब्रांडिंग मिल जाती है। और इस लैपटॉप का वेट करके देख लेते हैं कितना मिलता है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो 1.7 केजी के आसपास वेट देखने को मिल रहा है। और पावर कॉर्ड और एडेप्टर को इंक्लूड कर देते हैं तो वेट चला जाता है 2 केजी के आसपास। अब इतना वेट तो होगा ही क्योंकि 15.6 इंच का लैपटॉप है। और वहीं बॉटम में टू रबर ग्रिप दी हुई है और देख सकते हो यहाँ काफी सारा एयर वेंट देखने को मिल जाता है। ये लैपटॉप सिंगल फैन सेटअप के साथ आता है और यहाँ थर्ड पार्टी लोगो भी दिया हुआ है। और बॉटम में टू टू आठ के स्टीरियो स्पीकर दिए हुए हैं। ऑडियो प्रोवाइड करवाया है बैंग एंड ओलुफ्सन ने। आगे मैं आपको ऑडियो की क्वालिटी टेस्ट कराऊंगा। फ्रेंड्स यहाँ मैं आपको बता दूं pavilion सीरीज का ये लैपटॉप है, लेकिन अगर मैं इसे कंपेयर करूं आज से एक से दो साल पहले के pavilion सीरीज लैपटॉप से तो same design same build quality देखने को मिल रही है। यहां कंपनी कुछ इंप्रूवमेंट कर ही नहीं रही है क्योंकि फ्रेंड्स ये Ryzen 7 की लेटेस्ट सीरीज के साथ ये लैपटॉप लॉन्च हुआ है। कुछ इंप्रूवमेंट करना चाहिए था लेकिन वही है। और ये लैपटॉप टोटल सिल्वर कलर में है। इस लैपटॉप की टॉप लिड सिंगल हैंड से ओपन नहीं हो रही है और हिंज मुझे काफी स्टेबल लगे। जहां मैं हिंज को रोक रहा हूं वहीं प्रॉपर टॉप लिड रुक रही है और मैक्सिमम आप टॉप लिड को यहां तक ले जा सकते हो। और जैसा कि आप देख पा रहे हो बेजल्स काफी पतले देखने को मिल रहे हैं और सामने की तरफ HP की ब्रांडिंग मिल जाती है और आगे की तरफ एयर एग्जॉस्ट दिया हुआ है। और इस लैपटॉप की अगर मैं कीबोर्ड की बात करूं तो फुल साइज का नेचुरल सिल्वर कीबोर्ड दिया हुआ है, साथ ही आपको नमपैड भी मिल जाता है। की ट्रेवल का स्पेस भी काफी अच्छा दिया हुआ है और जैसे मैं कीबोर्ड पे प्रेस कर रहा हूं तो मेरे को फ्लैक्स कम ही देखने को मिल रहा है। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, pavilion सीरीज का आप कोई सा भी लैपटॉप ले लो, उसकी बिल्ड क्वालिटी और कीबोर्ड की क्वालिटी काफी प्रीमियम देखने को मिलती है। और साथ ही आपको टू लेवल की बैकलाइट दी हुई है, तो आप नाइट में भी अच्छे से वर्क कर पाओगे। और टाइपिंग एक्सपीरियंस कीबोर्ड का मुझे पर्सनली काफी अच्छा लगा। बस थोड़े से जो कमी लगी मुझे, ये नेचुरल सिल्वर का ही लैपटॉप है और नेचुरल सिल्वर कलर में ही कीबोर्ड दिया हुआ है, तो थोड़ा सा टाइपिंग करने में क्या है कि कुछ कुछ यूजर्स को प्रॉब्लम होती है। अब वही है, करना चाहिए था यहाँ भी इंप्रूवमेंट, लेकिन कंपनी ने नहीं किया। इस लैपटॉप के ट्रैक पैड की बात करूं तो HP इमेज पैड दिया हुआ है और जहां तक मैं इसकी साइज की बात कर रहा हूं तो साइज भी मुझे ठीक ठाक देखने को मिल रही है। और ये ट्रैक पैड विंडोज 11 के सारे ही जेस्चर को सपोर्ट कर रहा है और जैसे मैं इस पे वर्क कर रहा हूं तो बिल्कुल ही स्मूथ एक्सपीरियंस देखने को मिल रहा है। राइट साइड में pavilion की ब्रांडिंग की गई है और लेफ्ट साइड में देख सकते हो प्रोसेसर, ग्राफिक्स और बी की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। और सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी, सिक्योरिटी के लिए आपको फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिल जाता है, उसका भी रेस्पॉन्स टाइम काफी अच्छा देखने को मिल रहा है। इस लैपटॉप के हार्डवेयर कॉन्फ़िगरेशन की बात करूं तो इसमें मिलता है latest AMD Ryzen 7 7730U processor है। इसकी बेस क्लॉक स्पीड 2.0 से 4.5 गीगाहर्ट्ज तक यूज कर सकते हो। 8 कोर 16 थ्रेड और 16 एमबी की कैश मेमोरी दी हुई है। और फ्रेंड्स ये प्रोसेसर 7 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है। ओवरऑल प्रोसेसर काफी अच्छा है। मेमोरी 16 जीबी की DDR4 3200 megahertz की रैम दी हुई है ड्यूअल चैनल में। और मैं आपको हर वीडियो में बोलते रहता हूं कि जिस लैपटॉप में ड्यूअल चैनल देखने को मिलती है उस लैपटॉप की परफॉर्मेंस काफी अच्छी आती है। और आप इस लैपटॉप में मैक्सिमम 32 जीबी तक अपग्रेड कर सकते हो। 512 जीबी की PCI NVMe SSD दी हुई है, जिसकी रीड एंड राइट स्पीड आप देख सकते हो, अच्छी स्पीड देखने को मिल रही है। अगर आपको स्टोरेज को अपग्रेड करना है तो 512 जीबी को रिमूव करके उसके बाद ही आप स्टोरेज को अपग्रेड कर पाओगे। लेटेस्ट वाईफाई 6 और ब्लूटूथ 5.3 दिया हुआ है और इसमें इंटीग्रेटेड जीपीयू मिल जाता है AMD Radeon है। अगर उसकी ग्राफिक्स फ्रीक्वेंसी की बात करूं तो 2000 मेगाहर्ट्ज की देखने को मिल जाती है। यहां फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं HP Pavilion सीरीज का लैपटॉप है, Ryzen 7 प्रोसेसर लगा हुआ है और जो इसमें डिस्प्ले लगी हुई है वो भी क्या कहना, 15.6 इंच की 1080p SVA anti glare display दी हुई है। 2024 चल रहा है और SVA display है, जिसकी ब्राइटनेस 250 निट्स और कलर गैमट 45% NTSC colour gamut मिल जाता है। आप साइड से वीडियो देखोगे तो आपको नेगेटिव भी दिखेगा। यहाँ थोड़ा सा डिस्प्ले के साथ आपको कॉम्प्रोमाइज करना रहेगा। इस लैपटॉप में काफी सारे एसेसरीज पोर्ट्स दिए हुए हैं, उन पे एक नजर डालते हैं। तो लेफ्ट साइड में HDMI 2.1 पोर्ट दिया हुआ है, one USB 3.2 type A port, one USB 3.2 type C port दिया हुआ है, जिसे आप पावर डिलीवरी और डिस्प्ले आउटपुट में यूज कर पाओगे। और ये port HP sleep and charge को भी सपोर्ट करता है। और सबका प्यारा 3.5 mm audio jack. Right side में पावर कनेक्टर दिया हुआ है, one USB 3.2 type A और साथ ही सिक्योरिटी स्लॉट मिल जाता है। इस pavilion सीरीज में ना ही तो micro SD card reader slot है और ना ही SD card reader slot provide करवाया है। बेंचमार्क स्कोर पे एक नज़र डालते हैं और फिर टेस्ट करते हैं इस लैपटॉप की ग्राफिकल परफॉर्मेंस। तो सबसे पहले सिनेबेंच चार्ट 23 ने सिंगल कोर स्कोर दिया है 1421 और मल्टी कोर स्कोर है 9465 है। गीकबेंच 6 ने सीपीयू के सिंगल कोर स्कोर देख सकते हो 1963 और मल्टी कोर है 6934 और ओपन सीएल स्कोर है 15528 और थ्री डी मार्क टाइम स्पाई ने स्कोर दिया है 1289 और पीसी मार्क 10 ने स्कोर दिया है 6000 से अबव, जो कि काफी अच्छे हैं। और मैं अब उसी सेम फुटेज के साथ इस लैपटॉप में वीडियो रेंडर करने जा रहा हूं जो मैं हर लैपटॉप में टेस्ट कराता हूं। तो इस लैपटॉप ने टाइम लगाया है वन मिनट फोर्टीन सेकेंड है। और जब मैंने इसमें वीडियो एनकोड किया फोर के टू टेन एटी पी, एक मिनट की वीडियो फुटेज थी, तो इस लैपटॉप ने टाइम लगाया ओनली 53 सेकेंड है। और जब मैंने लैपटॉप को बूट कराया तो ओनली 13 सेकेंड में ही लैपटॉप बूट हो गया था। तो यहाँ परफॉर्मेंस काफी अच्छी निकल के आ रही है। इस लैपटॉप की अगर मैं बैटरी बैकअप की बात करूं तो three cell forty one watt hour की बैटरी दी हुई है। यहाँ कंपनी को कुछ इंप्रूवमेंट करना चाहिए क्योंकि फ्रेंड्स HP Pavilion सीरीज का लैपटॉप है, ryzen 7 के साथ ये आ रहा है, कम से कम 4 सेल की बैटरी होनी चाहिए। अगर मैं बैटरी बैकअप की बात करूं तो स्क्रीन ब्राइटनेस 50%, बैकलिट कीबोर्ड ऑफ था और मैंने इसमें मल्टीटास्किंग की तो मुझे आराम से 4 से 5 घंटे के आसपास बैटरी बैकअप मिल गया था। वो इसी वजह से मिला क्योंकि फ्रेंड्स इसमें यू सीरीज का प्रोसेसर लगा हुआ है और आपको पता होगा कि यू सीरीज का प्रोसेसर पावर कंज्यूम कम करता है। इस लैपटॉप में आप day to day task, multitasking, ten eighty P editing, office work, tele work, share market work आप आसानी से कर पाओगे। फोटोशॉप वर्क भी आप इसमें आसानी से कर सकते हो। इस लैपटॉप में आप कलर ग्रेडिंग से रिलेटेड टास्क नहीं कर पाओगे क्योंकि फ्रेंड्स एस वी ए डिस्प्ले दी हुई है और 250 निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है। अगर आपके लिए परफॉर्मेंस फर्स्ट प्रायोरिटी पे है तो आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। तो अब तक बात की इस लैपटॉप के सीपीयू की परफॉर्मेंस के बारे में और अब ग्राफिकल परफॉर्मेंस भी टेस्ट कर लेते हैं। तो सबका प्यारा मैं प्ले करने जा रहा हूं G T A 5 full H D resolution के साथ है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो सीपीयू टेम्परेचर 75 डिग्री के आसपास जा रहा है, रैम अप्रोक्स सेवन जीबी के आसपास यूज आ रही है और 60 एफपीएस की फ्रेम रेट मिल रही है। बाकी स्टेट्स आप स्क्रीन पे देख सकते हो। नेक्स्ट गेम मैं प्ले करने जा रहा हूं Tom Clancy Ghost Recon Wildlands से फुल एचडी रेजोल्यूशन पे प्ले करेंगे। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो जीपीयू 70 डिग्री के आसपास जा रहा है, रैम टेन जीबी के आसपास यूज आ रही है और 20 से 30 एफपीएस की फ्रेम रेट मिल रही है। क्योंकि फ्रेंड्स ये गेम काफी ग्राफिक्स ओरिएंटेड गेम है और गेम काफी स्मूथ चल रहा है। बाकी के स्टेट्स आप स्क्रीन पे देख सकते हो। और लास्ट में मैंने एक और गेम प्ले किया है Sniper Elite 4, full HD resolution पे गेम प्ले करेंगे। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो जीपीयू 70 डिग्री के आसपास जा रहा है, रैम एट जीबी के आसपास यूज आ रही है और 50 एफपीएस की फ्रेम रेट मिल रही है। और फ्रेंड्स गेम काफी स्मूथ चल रहा है।
मुझे उम्मीद नहीं थी ऐसी परफॉर्मेंस इस लैपटॉप से, लेकिन वही है इंटीग्रेटेड जीपीयू के साथ भी आप फुल एचडी रेजोल्यूशन के साथ गेम प्ले कर पाओगे।
ये है इस लैपटॉप के वेबकैम की क्वालिटी, एचडी वेबकैम दिया हुआ है 720 पिक्सल का और ऐसी क्वालिटी आपको देखने को मिलेगी। अभी आप जो ऑडियो सुन रहे हैं वो इसी के माइक्रोफोन से रिकॉर्ड हो रहा है।
तो फ्रेंड्स यही था HP Pavilion E H three one zero one T U का ओवरऑल रिव्यू। इस लैपटॉप की डिज़ाइन, बिल्ड क्वालिटी, परफॉर्मेंस और ऑडियो क्वालिटी पर्सनली मुझे काफ़ी अच्छी लगी। हल्का सा मुझे इस लैपटॉप में एक कॉन्स देखने को मिला है डिस्प्ले को लेकर, एस वी ए डिस्प्ले प्रोवाइड करवाया है। अगर फ्रेंड्स आपके लिए परफॉर्मेंस मैटर करती है तो आप इस लैपटॉप के लिए जा सकते हो। अगर मैं करंट इस लैपटॉप की प्राइस की बात करूं तो शायद अभी ये ऑनलाइन है 63 या 64,000 में लिस्टेड हुआ है। और आपको पता है HP की service one of the best मिलती है। वन ईयर की होम सर्विस वारंटी आपको इस लैपटॉप में मिल जाएगी। अगर आपको ये लैपटॉप परचेज करना है तो बेस्ट बाय लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस लैपटॉप के रिगार्डिंग आपका कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्यूरी हो तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में जरूर कमेंट्स करके बताना। Thanks for watching, have a nice day. जय हिंद, वंदे मातरम।